ओके, तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पर। दोस्तों आज का यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा कमाल का होने वाला। अगर आप Facebook चलाते हैं तो आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना है, स्किप नहीं करना है। अगर आप इस वीडियो को स्किप करते हैं तो हो सकता है कि कल को आपका Facebook कोई हैक कर ले, या तो कोई और बंदा चलाए, या तो जो आपके Facebook में सारा डिटेल है, जो सारे फोटो हैं, वह कोई और यूज करे, हो सकता है, ठीक है। तो आपको इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखने वाला, क्योंकि आपके मोबाइल में कुछ ऐसी एप्लीकेशन है, 25 ऐसी एप्लीकेशन है जिसको Google ने बैन किया। मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा। आ, मैं आपको पहले हेडिंग बता देता हूं, ठीक है। Facebook पासवर्ड डिटेल चुराने वाले इन 25 ऐप को Google ने किया बैन, अपने मोबाइल से तुरंत कर दे डिलीट। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यह न्यूज़ 4-5 दिन पुरानी है। जैसा कि आपको पता है कि भाई रोपनी गांव में हो रही थी, जिसकी वजह से मैं यह वीडियो शूट नहीं कर पा रहा था। लेकिन बहुत से ऐसे लोग अभी भी होंगे जिनके मोबाइल में यह सारी एप्लीकेशन होंगी। अभी मैं आपको बताऊंगा, सारा लिस्ट शो कर दूंगा, आप देख लेना। अगर आपके मोबाइल में वह सारी एप्लीकेशन है तो आप अभी के अभी अनइंस्टॉल कर देना। अगर आप अनइंस्टॉल नहीं करेंगे तो हो सकता है कि जो आपका Facebook है कल कोई और चलाए, जो आपकी ईमेल आईडी है किसी और के पास आ जाए। मैं आपको एक ही चीज़ बताऊंगा, आप समझ जाएंगे। अगर कोई एप्लीकेशन आपका कोई भी चीज़ अपने पास रखती है तो जाहिर सी बात है कि उस चीज़ को वह किसी और को बेचेगी या तो खुद यूज करेगी, बाकी अचार डालने के लिए नहीं रखेगी। तो आपको ध्यान देना है, ठीक है। अगर आपका डिटेल किसी भी एप्लीकेशन के पास है तो वह एप्लीकेशन आपके डिटेल का क्या क्या कर सकती है आप सोच नहीं सकते। तो आज के इस वीडियो में आपको 25 ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा। अगर आपके मोबाइल में ये एप्लीकेशन होती है तो आप अभी के अभी अनइंस्टॉल कर देना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। आपको एक छोटा सा काम करना है। सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक करना, लाइक करने के बाद में आपको इस वीडियो को शेयर कर देना है। शेयर करने के बाद में आपको चैनल Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर देना और आपको नीचे आना comment सेक्शन में आपको एक प्यारा सा comment करना है और आपको यह भी comment करके बताना आपको हमारी यह वीडियो कैसी लगी और आपके मोबाइल में कौन सी एप्लीकेशन है, इन लिस्ट में आपके मोबाइल में कौन सी एप्लीकेशन है, comment सेक्शन में comment करके बताना। तो चलिए बढ़ते आगे वीडियो में। और हाँ दोस्तों, मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जो अगला वीडियो होने वाला है क्यू एन ए का वीडियो होने वाला है, यानी क्वेश्चन और आंसर का वीडियो होने वाला है। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप comment सेक्शन में कर सकते हैं, यूट्यूब से रिलेटेड, या तो आपको कोई वीडियो चाहिए, या तो मतलब कोई भी आपका क्वेश्चन है तो आप मुझे नीचे comment सेक्शन में कर सकते हैं। अगर आपने मुझे INSTAGRAM पे फॉलो कर रखा है तो आप मुझे वहां पर डीएम कर सकती हैं। अगर आप मुझे INSTAGRAM पे डीएम करेंगे तो मैं आपके क्वेश्चन को जरूर पिक करूंगा, ठीक है। तो यह डिपेंड करता है आपके ऊपर आपका क्या क्वेश्चन है, और आप मुझे यहाँ पर comment कर सकते हैं या तो आप मुझे INSTAGRAM पर डीएम कर सकते हैं। ओके, तो बढ़ते हैं एप्लीकेशन की लिस्ट में। दोस्तों मैं एप्लीकेशन का लिस्ट बगल में शो कर दूंगा, आप देख लेना, ठीक है। बगल में शो कर दूंगा, आप देख लेना। अगर आपके मोबाइल में यह एप्लीकेशन है तो आप तुरंत अनइंस्टॉल कर देना, नहीं तो आपका Facebook कहीं और चला जाएगा, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं नंबर वन से।
Number one super wallpapers flash light, मैं बगल में शो कर रहा हूँ, आप इन एप्लीकेशन का लिस्ट देख लेना, ठीक है। नंबर टू पेडनडेफ, और इसके पाँच लाख से ज़्यादा डाउनलोड है, बगल में मैं शो कर रहा हूँ, आप देखते जाइए। Number three wallpaper level, number four contour level wallpaper, number five I player और I wallpaper, number six video maker, video maker भी है भाई इसमें <laughs> मतलब ध्यान से देख लेना भाई। Number seven colour wallpaper, number eight pedometer, number nine powerful flash light, number ten super bright flash light, number eleven super flash light, number twelve solitaire game. भाई गेम भी आ गया इसमें, ठीक है। अगर आपके मोबाइल में यह गेम होगा ना तो अनइंस्टॉल कर देना। नंबर थर्टीन एक्यूरेट स्कैनिंग आप क्यू आर कोड, भाई क्यू आर कोड भी है इसमें, ठीक है, देख लेना। अगर आपके मोबाइल में यह भी हो तो डिलीट कर देना, ठीक है, अनइंस्टॉल कर देना। Number fourteen classic card game, number fifteen junk file cleaning. हो भाई, मतलब जो लोग वायरस उड़ाते हैं देख लो, मैं बोलता हूँ ना बार बार, आप इन एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में मत रखो, बहुत खतरनाक एप्लीकेशन होती है। जो आप सोचते हो कि जंक क्लियर कर देता है, आपके मोबाइल का सारा वायरस डिलीट कर देता है, तो देख लो भाई यही वायरस डिलीट करता है, ठीक है। Number sixteen Thesentic jet, number seventeen file manager, file manager भी है भाई। Number eighteen composite jet, number nineteen screenshot capture, screenshot capture भी आ गया भाई। Number twenty daily horoscope wallpaper, number twenty one वैक्सिया reader, number twenty two plus weather, जो वेदर देखने वाला एप्लीकेशन है वह भी भाई आपके डाटा को चुरा रहा है, ठीक है। Number twenty three anime live wallpaper, number twenty four eye health step counter, eye health step counter. देखो कैसी कैसी एप्लीकेशन लोग बना के आपके डाटा को चुरा रहे हैं, ठीक है। तो आप इन एप्लीकेशन को ज़रा ध्यान से देखना, और जो आप परमिशन देते हैं आप उनको भी ज़रा ध्यान से देखना। भाई न्यूज़ की एप्लीकेशन है तो हमारे कैमरे की परमिशन ले रखी है, ठीक है, हमारे लोकेशन की परमिशन ले रखी है, मतलब ऐसा होता है तो आप लोकेशन पे सॉरी आप परमिशन पर भी ज़रा ध्यान देना, ठीक है। Number twenty five com type fiction, com type fiction. तो दोस्तों यही सारी एप्लीकेशन थी जिनका लिस्ट मैं आपको बता दिया। अगर आपके मोबाइल में यह सारी एप्लीकेशन है तो आप तुरंत डिलीट कर देना। और हाँ यार, इसमें मैं देख रहा हूँ कि बहुत सी ऐसी एप्लीकेशन जो फ्लैश लाइट के नाम से हैं, लाइव वॉलपेपर के नाम से हैं, तो भाई मुझे एक चीज़ समझ में नहीं आती आपके मोबाइल में, मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ, ठीक है। पहला तो फ्लैश लाइट की अगर बात करें तो फ्लैश लाइट आपको ऊपर ही मिल जाता है, ठीक है, आपके नोटिफिकेशन में फ्लैश लाइट मिल जाता है, तो आपको अलग से एप्लीकेशन इंस्टॉल करने की क्या ज़रूरत है। और दूसरी चीज़, लोग लाइव वॉलपेपर इंस्टॉल करते हैं तो भाई आपको अपने फ़ोन के खाली स्थान पे दबा के रखना है। जैसे आप दबा के रखेंगे, ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं जैसे आप दबा के रखेंगे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा वॉलपेपर का, आपको दिख रहा होगा, आपको वॉलपेपर का मिलेगा। तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके मोबाइल में जितना सारा वॉलपेपर रहेगा और कुछ आपके फ़ोन का वॉलपेपर शो कर देगा, तो आप इजीली लगा सकते हैं भाई। आप देख सकते हैं कितने कमाल कमाल के यहाँ पर वॉलपेपर है, आप देख सकते हैं कितने कमाल कमाल के जो फ़ोन में ऑलरेडी दिया हुआ है, ठीक है। आप इन सारे वॉलपेपर को यूज कर सकते हैं, फ्री है।
तो आपको अलग से वॉलपेपर इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो आप फ़ोटो डाउनलोड करके उसका वॉलपेपर बना सकते हैं। तो आप मेरे हिसाब से आपको इन सारे एप्लीकेशन को रखना नहीं चाहिए, बट देख लेना अगर आप अपने Facebook को सेव करना चाहते हैं, यानी आप अपने डाटा को सेव रखना चाहते हैं, तो भाई आप इन एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देना। बाकी अगली वीडियो आएगी आप जीरो अकाउंट पर एच डी एफ सी में खाता कैसे खोलेंगे, और अगर आप जियो का सिम कार्ड चलाते हैं तो अगली वीडियो एक और आएगी उसके बाद, मतलब काफ़ी धमाकेदार वीडियो रहेगी, तो देखना जरूर, ठीक है। वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करके घंटी ऑल पे कर देना, नहीं तो आप हमारी वीडियो को मिस कर देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।